आज की हमारी कहानी है बुद्धिमान स्त्री। राकेश गुप्ता एक मैदा मिल और एक शुगर मिल के मालिक हैं। उनका विवाह प्रतिभा नाम की लड़की से हुआ। प्रतिभा बहुत होशियार और बुद्धिमान है। राकेश हमेशा अपनी बीवी से तर्क वितर्क और वाद विवाद में हार जाता था। एक बार की बात है, बीवी ने कहा कि आजकल स्त्रियाँ मर्दों से किसी काम में पीछे नहीं है। इस पर राकेश ने बीवी से कहा, ठीक है, मैं दो वर्ष के लिए परदेश चला जाता हूँ। एक महल, बिजनेस में मुनाफा और एक बच्चा पैदा करके दिखा दो। बीवी ने चैलेंज स्वीकार किया और राकेश परदेश चला गया। बीवी ने सारे कर्मचारियों में ईमानदारी का बोध जगा के और उनमें मेहनत का गुण भर दिया। सभी कर्मचारी की सैलरी भी बढ़ा दी। सारे कर्मचारी खूब खुश हो गए और अब वे दिल लगा के और अधिक काम करने लगे। बिजनेस में मुनाफा काफ़ी बढ़ा। बीवी ने महल बनवा दिए। साथ ही बीवी ने दस गाय पाली। गायों की अच्छी देखभाल, उनके चारे और दूध निकालने के लिए नौकर रखे। गाय का दूध काफ़ी अच्छा हुआ। दूध से दही जमा के बीवी वेश बदलकर परदेश में दही बेचने लगी, चली गई। गुजरी के वेश में अपने पति के पास पहुँची। रोज पति को दही बेचती और अपने रूप मोहपास में फंसाती। कुछ दिन उसने अपने पति का सान्निध्य और आलिंगन पास भी की, भी पाया। दही वाली गुजरी समझकर उसके पति ने अपनी सोने की अंगूठी उपहार में भेंट की। अंगूठी उपहार में लेकर वह घर लौट आई। कुछ माह बाद बीवी एक बच्चे की माँ भी बन गई। दो साल पूरे होने पर पति राकेश घर आया। महल च, महल और चमकता हुआ व्यापार देखकर दंग रह गया और बहुत प्रसन्न हुआ। मगर जैसे बीवी के गोद में बच्चा देखा तो वह आग बबूला हो गया और क्रोध से चीख उठा, किसका है ये पाप? तब बीवी ने जब उस दही बेचने वाली गुजरी की याद दिलाई और उन, उनकी दी हुई वह अंगूठी दिखाई तो पति राकेश काफ़ी खुश हुआ। बीवी बोली, राकेश जी एक बात बताओ, अगर वो दही बेचने वाली गुजरी मेरी जगह कोई और होती तो? तो इसका उत्तर तो पूरे पूरे, पूरी पूरी पुरुष जाति के पास नहीं है। न, नारी नर की सहचारी, उसके धर्म की रक्षक, उसकी गृह लक्ष्मी तथा उसे देवतत्व पहुँचाने वाली साधिका है। अगर स्थिति मन में ठान ले तो राख को लाख बना देती है। अगर आपको ये मेरी कहानी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।